नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर कॉल प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। यदि कॉलिंग पे कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू आते हैं तो दोस्तों आपको कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। अगर आपको भी इसके रिलेटेड पे कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है, ठीक है, कॉल करते वक्त आपको किसी तरह का प्रॉब्लम्स, दिक्कत आ रहा है तो आपको क्या-क्या सॉल्यूशन करना होगा आज के इस वीडियो पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और मैं आपको कुछ चीज़ें भी यहाँ पर बताऊंगा जिसको ध्यान आपको रखना होगा जब आप कॉल करते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज करें। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते और कॉल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला और सबसे आसान तरीका यहाँ पर मैं आपको फर्स्ट में ही बताऊंगा, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप चेक कीजिए आपकी डिवाइस पर बैलेंस वगैरह है या नहीं है, ठीक है। सबसे मेन और इम्पोर्टेंट है। और आप जिस भी बंदे को कॉल कर रहे हैं उसका नंबर वैलिड है या नहीं है, वो आपको ब्लॉक कर देते हैं तो आपको पता नहीं होगा, ठीक है। तो ब्लॉकिंग का प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो आप जब कॉन्फर्म करते हैं उस वक्त आप सॉल्यूशन को करें, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सिम कार्ड को इजेक्ट करके इंसर्ट कीजिए, ठीक है। पहले आपको सिम कार्ड बाहर में निकाल लेना है, फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर देना है। फ़ोन जैसे रिस्टार्ट होके ओपन होगा और अपना सिम को आपको अंदर पे डाल देना है, ठीक है। सिम को इंसर्ट करना है। उसके बाद चेक कीजिए, कॉलिंग का ज़्यादातर प्रॉब्लम इससे फिक्स हो जाते हैं। यदि इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो अच्छी बात है, यदि नहीं हो रहा है तो दोस्तों सेटिंग पर जाए, अपना कनेक्शन इन सेटिंग को ओपन करें और उसके बाद रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क पर जाके रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके अपना फ़ोन का पासवर्ड भर देना है। फ़ोन पासवर्ड देने के बाद ओके करना है और उसके बाद चेक कीजिए प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि इससे काम बन जाता है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है। यदि इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो दोस्तों नीचे में जाइए और अपना ऐप्स को ओपन कीजिए। उसके बाद जाइए मैनेज ऐप पर। मैनेज ऐप इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन भी आपको मिल सकते हैं। तो उसमें जाके फ़ोन सर्विस को ओपन करें, फोर्स स्टॉप करके ओके कीजिए। उसके बाद क्लियर डेटा पर क्लिक करके इसको भी ओके करें। ये करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है, डिवाइस को रिस्टार्ट करना है और चेक कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। कई बार दोस्तों नेटवर्क की वजह से भी ये इशू होते रहते हैं, तो नेटवर्क कनेक्शन वगैरह को स्विच करें बिटवीन थ्री जी और फोर जी के बीच में, ठीक है, तो उससे काम बन जाता है। यदि इन सबसे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं तो दोस्तों आप अबाउट फ़ोन पर जाए, अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लें।
जैसे आप सॉफ्टवेयर को अपडेट करोगे तो दोस्तों आपका कॉलिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आप चाहे तो फैक्ट्री रीसेट के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको वो अभी सजेस्ट करना नहीं चाहूँगा, ठीक है। तो इसके रिलेटेड पर आपको यदि कोई प्रॉब्लम, कोई इशू, नया इशू आ जाता है तो आप हमें comment सेक्शन पर बता सकते हैं। तो मैंने जो भी सॉल्यूशन दिया है कॉलिंग का प्रॉब्लम, उससे फिक्स हो जाएगा। चाहे तो आप कस्टमर केयर की भी मदद ले सकते हैं, वन नाइन एट या फिर वन टू वन पर आप कॉल कर सकते हैं, उनको पूछ सकते हैं कि प्रॉब्लम क्या हो रहा है आपकी सिम पर, किस वजह से कॉलिंग का इशू है, ठीक है, तो वो आपको बता देगा, ठीक है, क्योंकि उनके पास पूरा डिटेल्स होते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.